एम बाई समीकरण आप नया लाए हैं, महिला और युवा, मतलब इतना फोर्टी परसेंट, तैंतीस परसेंट का बिल पास हो रहा था, आप पहले ही फोर्टी परसेंट पास कर दिए, इसके लिए तो हर जगह तारीफ हो ही रही। युवाओं पर भी ध्यान दिए हैं और एक कहा गया वो जो धोखेबाज वाली बात थी उस पर आप एकदम ऐलान करते थे पूरा एकदम भाषण में, एक को भी बख्शा नहीं जाएगा, अभी इस पर क्या?
देखिए, पहली बात तो चलिए मैं उन्हीं से ही मैं शुरुआत करता हूँ, वीणा जी से ही मैं शुरुआत करता हूँ जिसका जिक्र आपने किया।
हाँ।
यकीनन ये शिकायत मेरी भी है उनसे। अंतोगत्वा जो पार्टी ने फैसला लिया वो पार्टी का फैसला है और पार्टी का फैसला सर आंखों पर। जैसा मैंने बताया, राजनीति का विद्यार्थी हूँ, दल से ऊपर कुछ है नहीं। दल ने जो फैसला ले लिया, मरते दम तक उस फैसले को सही साबित करने के लिए, उनको जिताने के लिए हम लोग प्रयास करेंगे, परिश्रम हम लोग करेंगे। और ये शिकायत मेरी उनसे बरकरार रहेगी जिस तरीके से उन्होंने पार्टी के साथ उस वक्त उन्होंने एक गलत कार्य करने का उन्होंने फैसला लिया। मेरी पार्टी ने किसी भी उस नेता को टिकट नहीं दी जो चुनाव की घोषणा या सीटों के बंटवारे के बाद दरवाजे पर आने लगे। आप अगर वीणा जी की बात करेंगे, कब मेरी नानी का निधन हुआ था तब से वो मेरी माँ मेरे परिवार के साथ, और तब से लेकर अभी तक आप भी रवि देख रहे हैं कि वो हर कार्यक्रमों में वो रही। वो एक ईमानदार पश्चाताप उनकी आंखों में मैंने नहीं तो कैसर भाई, यही तो शिकायत मेरी रही ना।
कैसर जी भी आए। जी।
कैसर साहब से यही शिकायत रही कि कैसर उस वक्त मेरी नानी के उसमें भी आए थे, पर उसके बाद वो दोनों जगह रहे, यहाँ पर भी मुझसे मुलाकात करते थे, वहाँ पर भी जाते थे। और उसके बाद वो एक तरफा यहाँ पर तब आए जिस दिन गठबंधन में औपचारिक ऐलान इसका कर दिया गया था कि खगड़िया की सीट हम लोग के पास आएगी। पार्टी इसमें भी फ़र्क समझने का प्रयास किया, कौन ईमानदारी से पश्चाताप कर कर आपके साथ आया। Having said it all Ravi, party का एक अपना सिस्टम है जिसके आधार पर पार्टी सर्वे करती है, जिसमें विनेबिलिटी एक बहुत बड़ा क्राइटेरिया है। विनेबिलिटी के आधार पर कई स्तर पर मंथन चिंतन किया जाता है, सर्वेस करवाए जाते हैं, फीडबैक्स लिए जाते हैं, विभिन्न माध्यमों से फीडबैक्स लिए जाते हैं, जिसके आधार पर प्रत्याशी का अंतिम चयन किया जाता है। मुझे लगता है कि 4 जून को जब 40 की 40 सीटें जीतने का लक्ष्य हमने तय किया है, उसमें किसी भी सीट पे चूक ना हो, उसको लेकर गंभीर मंथन के बाद ये फैसला लिया गया है। ये बात हुई वैशाली की। अब आते हैं एम वाई पर। मैं युवाओं की बात करता हूँ। मेरे सोशल मीडिया पे भी अगर आप देखेंगे, मैंने अपने नाम के आगे युवा बिहारी मैंने लिखा हुआ है और, और मैं मानता हूँ कि एक बड़ी आबादी, लगभग पैंसठ प्रतिशत युवा हैं जिनकी वर्ष से कम है, और ये बड़ी आबादी है और इनका रिप्रेजेंटेशन होना ज़रूरी है। महिलाओं का आपने जिक्र किया, नारी अधिनियम अभी हम लोग एक विशेष सत्र में हम लोगों ने पास किया। ऐसे।